नमस्कार साथियों, न्यूज क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं। सौ दिन में आखिरकार क्या जाना सक, जाना जा सकता है, केवल रुखी तो, लेकिन सरकार खुद ही hundred days of bold initiative and decisive actions नाम कर दस्तावेज प्रस्तुत कर रही है और अपने कारनामों का बखान कर रही है। ये कारनामे हैं या मिट्टी के भुरभुरे, इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार परंजॉय गुहा ठाकुरता। तो पहला बड़ा क्लेम तो ऑटोमोबाइल सेक्टर को लेकर ही है कि इसमें मंदी नहीं आई है, बशर्ते नौजवानों का जो चुनाव करने का तरीका है, जो सोचने का तरीका है, वो बदल गया है।
<laughs> ये विषय के ऊपर आज वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन कुछ कहा और उन्होंने कहा कि जिस तरह से मीडिया वालों ने वो चेन्नई में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत कुछ कहा था, ठीक तरह से उनका रिपोर्टाज नहीं हुआ। उनका कहना है कि बहुत सारे कारण के लिए आज लोग गाड़ी नहीं खरीद रहे हैं और उसमें एक कारण है कि युवाओं जितने हैं वो ओला उबर पसंद करते हैं, टैक्सी में चढ़ेंगे।
हम्म
इस विषय के ऊपर आज ये मिंट अखबार ने उन्हीं का एक पुराने एक एक समीक्षा या सर्वे, एक तरह से सर्वेक्षण इन्होंने किया था, you gov mint millennial survey.
हम्म
उनका कहना यहाँ ये था कि जो 29 और 27 उम्र है, ऐसे 5000 लोगों को उन्होंने सर्वेक्षण किया 180 शहरों में, जुलाई पिछले साल जुलाई, मतलब एक साल से ज़्यादा पहले।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनका कहना था कि हम इसमें कुछ हमारा असर नहीं पड़ा और उससे कम उम्र जितने थे, उस, उससे ज़्यादा उम्र थे, अड़तीस से तिरपन उम्र, वो बोला कि हम ज़्यादा खरीदेंगे।
हम्म। हम्म।
इसका कारण बहुत आसान हो सकता है कि जिनका उम्र कम है, उनका आय भी कम है, तो उन लोग दो बार सोच के गाड़ी खरीदते हैं।
हम्म हम्म
मगर जो असली बात है, जो मोटे मुद्दा है, ये है कि आज सिर्फ पैसेंजर गाड़ी नहीं, आज भारी वाहन, ट्रक, लॉरी, बस, इनका मांग भी कम हो गया।
हम्म। हम्म
और सिर्फ भारी वाहन क्यों, जो आप कहेंगे मध्य वर्ग के लोग खरीदते हैं, जैसे दो पहिया वाहन, स्कूटर, मोपेड, मोटरसाइकिल, उनका भी मांग कम हो गया।
हम्म।
और ठीक है, लोग ओला उबर का इस्तेमाल कर रहे हैं जरूर, मगर ये एक ही कारण हो सकता है, वो निर्मला सीतारामन जी खुद मान रहे हैं, मगर बात है कि आज आर्थिक स्थिति देश की जो अर्थव्यवस्था में जो मंदी का एक दौर आया है, ये बहुत कारण है।
हम्म।
लोग बिस्किट नहीं खरीद रहे, इस्पात का मांग कम हो गया, आपका सीमेंट का मांग कम कम हो गया और गाड़ी का भी मांग कम हो गया।
हम्म। हम्म।
और एक चीज़ और मैं कहना चाहता हूँ, एक और वादा सरकार ने किया, ये जो आपने डॉक्यूमेंट के बारे में कह रहे हैं, hundred days of bold initiatives and decisive actions.
हम्म। हम्म। action.
उन्होंने कहा कि हम लोग एक करोड़ पचानवे लाख मकान घर बनाएँगे 21-22 तक, और ये ज़्यादा से ज़्यादा ग्रामीण इलाका में होगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और ये जो उन्होंने लक्ष्य रखा, बहुत बढ़िया लक्ष्य है, अच्छा होना चाहिए, मगर असलियत क्या है?
हम्म
2017, 2016-17 में वित्त साल में आप देखा, और उसके बाद जो 18-19 साल, ये दोनों साल में सरकार को एक करोड़ के आसपास नहीं पहुंचा।
हम्म। हम्म
चौरासी लाख घर सचमुच बनाया।
हम्म।
उस समय लक्ष्य था एक करोड़, मगर चौरासी लाख बना। इसका मतलब ये है कि और सचमुच अगर आप ये जो एक करोड़ पचानवे लाख आने वाले तीन साल में बनाएंगे, तो हर साल में आपका लगभग
हम्म। हम्म।
पैंसठ लाख मकान बनाना पड़ेगा।
हम्म जो पहले की अपेक्षा तीन गुना है।
तर्म इसका मतलब जिस तरह से आप, जिस गति से आप ग्रामीण इलाका में घर बना रहे, वो दो, दो, दो सौ तीस दशमलव, टू पॉइंट थ्री टाइम्स, यानी कि दो सौ तीस दशमलव बढ़ेगा।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो ये संभव होगा, ये समय बताएंगे।
हम्म हम्म।
मगर आप अगर ये सरकारी आंकड़ा अगर देखेंगे, पिछले तीन साल में आप जो लक्ष्य रखते हैं, जो टारगेट रखते हैं, ये बहुत ही ऊपर रखते हैं, मगर असली बात साल के बाद आप जब दिखाते हैं आंकड़ा, ये भी कम हो जाता है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हाँ, तो इसी तरह से जिस तरह के ये दावे किए गए हैं, उसी तरह से एलपीजी को लेकर के दावा किया गया है कि आठ करोड़ लोगों को कनेक्शन मिल गया है।
बिल्कुल
इन दावों को लेकर के कैसे ये क्या कहते हैं कि झुठलाया गया है, मतलब क्या है इन, इन दावों का सच?
मोदी जी का सरकार कह रहे हैं कि 2022 में सारे ग्रामीण इलाका में हर घर, घर में एक बिजली, ए, एक रसोई गैस का सिलेंडर आ जाएगा।
हम्म।
मैं समझता हूँ, देखिए सरकार पिछले पाँच साल में अगर एक कार्यक्रम सबसे ज़्यादा सफल हुई है ये सरकार का, मोदी सरकार का ये कार्यक्रम, और सब लोग समझते हैं कि ये मोदी जी ने हमने एक सिलेंडर दे दिया, और जिसके पास आज भी सिलेंडर नहीं है वो बोलेगा आने वाले सालों में या आने वाले कुछ दिनों में हमारे घर पे भी एक सिलेंडर आ जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
देखिए पहला सिलेंडर वो मुफ्त में आ रहा है।
हम्म
अगर आप वो सिलेंडर जब ख़त्म हो जाएगा, आपको दूसरा सिलेंडर खरीदना पड़ेगा, तो आपको बाजार से खरीदना पड़ेगा, और उसका जो सब्सिडी का जो है, अनुदान का जो एक क्षेत्र है, समझ लीजिए आप एक हज़ार रुपये में खरीद रहे हैं बाजार से और आपको तीन सौ रुपया आपको वापस मिल जाएगा, ऐसा लगभग।
हम्म। हम्म। हम्म
तो आपका जनधन योजना से खाता खोलना चाहिए, वो पैसा आपको ऐसे कैश नहीं मिलेगा, आपका खाता में आ जाएगा।
हम्म हम्म।
तो बात और एक है, एक है कि इसी विषय के ऊपर पिछले साल एक सर्वेक्षण किया था, एक समीक्षा किया था ये प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के ऊपर।
हम्म। हम्म।
उनका कहना है कि नब्बे फ़ीसदी से भी ज़्यादा, बिरानवे फ़ीसदी जो ग्रामीण इलाका में जिन लोग रहते हैं, ये सिलेंडर एक ही उनका माध्यम है खाना बनाना बनाने का।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी भी वो आपका लकड़ी इस्तेमाल कर रहे हैं और जो गोबर इस्तेमाल कर रहे हैं, तो मतलब कुछ तो असर पड़ा, मगर अभी रास्ता लंबा है और समय बताएँगे कितने अच्छी तरह से ये कार्यक्रम सरकार लागू कर पाएगी आने वाले दिनों में, आने वाले सालों में।
हम्म। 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 ऐसे ही बात की जा रही है, उनकी तरफ से दावा दिया जा रहा है कि इस बार जो सदन में बिल प्रस्तुत किए गए वो पिछले 20 साल के बिलों से ज़्यादा हैं और पिछले 20 साल से ज़्यादा बिलों से ज़्यादा कानून बने, तो इसको लेकर के क्या सच्चाई है?
उन्होंने ठीक कहा, मगर यह भी हमें मानना मानना पड़ेगा कि इस बार जो लोकसभा का अधिवेशन काफ़ी बढ़ गया, जो हमारा जो एवरेज है उसे 135 साल 135 फीसदी बढ़ा, मतलब 35 फीसदी ज़्यादा समय बैठे थे, और राज्यसभा भी 100 फीसदी से 103 फीसदी।
हम्म। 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 हम्म।
मगर इससे बड़ा एक महत्व महत्वपूर्ण बात है।
हम्म।
देखिए, बहुत सारे बिल सरकार ने संसद में पेश किया, इंट्रोड्यूस किया उसी दिन, मगर वो उसी दिन पास करा दिया लोगों, उसी दिन हो गया, मतलब उसके ऊपर चर्चा नहीं हुई बिल्कुल।
हम्म। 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 हम्म।
तो अगर लोकसभा में एक बिल के ऊपर हमारे सांसद इसके ऊपर बातचीत नहीं कर पाता, चर्चा नहीं कर पाएगा, तो इसका मतलब क्या है? और इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात है जम्मू एंड कश्मीर के ऊपर जो हुए थे।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
तो एक तरह से सरकार ठीक कह रहे कि पिछले 20 साल में सबसे ज़्यादा बिल जो संसद में इन्होंने पेश किया और पास किया, ये ठीक है।
हम्म।
सरकार के पास, भारतीय जनता पार्टी का भारी एनडीए के पास भारी बहुमत है, पास किया। मगर मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूँ, ये सारे बिल के ऊपर कुछ समय रखना चाहिए, इसके ऊपर चर्चा होना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
संसदीय समिति जैसा है वहाँ पे भी इसका चर्चा होना बहुत ज़रूरी है। नहीं तो आप लोकतंत्र के मतलब लोकतंत्र का अगर मान्य आप चाहते हैं हाँ, ये होना चाहिए।
हम्म। तो चर्चा की संस्कृति हो। हम्म। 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 आपसे अंतिम सवाल, ये तो आंकड़ों की बात हो गई और आप बहुत महत्वपूर्ण क्या कहते हैं कि आर्थिक विषयों पर भी लिखते आ रहे हैं और सामाजिक विषयों, राजनीतिक विषयों पर ये ये पता चलता है कि तानाशाही रवैया, जैसे 370 पास कर दिए, यूएपीए पास कर दिए, लेकिन जो अर्थव्यवस्था का क्षेत्र है इन 100 दिनों में उसकी प्रवृत्तियाँ अगर आप बताएँ तो क्या हैं?
अर्थव्यवस्था का हालत बहुत ही खराब है।
हम्म।
सरकार ने खुद मान लिया, जिस रफ्तार से भारतवर्ष के जीडीपी यानी कि सकल घरेलू उत्पाद बढ़ रहे थे, पिछले छः साल से सबसे कम गति से बढ़ रहे हैं।
बेरोजगारी का जो समस्या है उसका कोई समाधान नहीं देख रहे।
हम्म।
लोग आज निवेश नहीं कर रहे।
हम्म
आप गाड़ी की बात कर रहे बिस्किट का मांग कम हो गया, मकान नहीं लोग बेच पा रहे, आपका सीमेंट का मांग कम कम हो गया, आपका चाय का मांग कम हो गया, आप जो कपड़ा बनाते हैं, जो सूता बनाते हैं, धागा बनाते हैं, वो उसका भी मांग कम हो गया।
हम्म।
ये सारे अखबार में आ रहे हैं। तो एक तरह से अर्थव्यवस्था का स्थिति गंभीर है। और मैंने, आप देखिए शेयर बाजार का क्या स्थिति है, दिन के दिन मुंबई शेयर बाजार का स्टॉक एक्सचेंज का जो संवेदी सूचकांक है, जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी है, गिर रहा है, थोड़ा बहुत ऊपर जाता है एक दिन, फिर गिर जाता है।
हम्म। हम्म
तो बजट के बाद और ये सरकार का 100 दिन में जो हमारे समाज का एक हिस्से हैं जो शेयर बाजार में निवेश करते हैं, वो तो नाखुश है, यही मुझे लग रहा है।
हम्म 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 हम्म
क्योंकि अगर खुश होते हैं तो और भी निवेश करते हैं शेयर बाजार में। और जो बड़े बड़े जो जो आंकड़ा आ रहे हैं, जो विदेशी जो निवेशक है, जिसके लिए सरकार कह रहे हैं आइए आइए, उनके लिए माला तैयार करके उनको कह रहे हैं आप आइए देश में, उन लोग अभी आया नहीं, वो चले जा रहे हैं, देश छोड़ के चले जा रहे हैं।
हम्म।
और बड़े बड़े जो संस्थाएं हैं जैसे I L N F S, वो इसका समस्या एक साल पहले शुरू हो गया था, मगर कंपनी एकदम डूब ही गया।
हम्म हम्म।
और ऐसे हाउसिंग फाइनेंस कंपनी था, दीवान हाउसिंग, इन इंडिया बुल्स, ये सारे कंपनी के खिलाफ आरोप लग रहे, बैंकों के खिलाफ आरोप लग रहे कि उनका जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, इसका कोई समस्या नहीं हुआ। बैंक का मर्जर का घोषणा सरकार ने किया, मगर बैंक का कर्मचारी इसके ऊपर नाखुश है, वो कह रहे ये निजीकरण का रास्ता में ले जा रहा है, उन्होंने भी आंदोलन शुरू कर दिया।
हम्म।
तो पूरा जो माहौल है, अर्थव्यवस्था का जो माहौल है, ये अच्छा नहीं है, काफ़ी खराब है।
शुक्रिया हमसे इस विषय पर बातचीत करने के लिए। ये bold initiative and decisive action है या माटी का भुरभुरा, आप अब खुद तय कीजिए। शुक्रिया, देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।